सो हेलो गाइस, वीडियो की स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। और अगर आपने पिछला एपिसोड नहीं देखा तो पिछला एपिसोड देख लेना। तो जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि जो वो हेवनली कल्टीवेटर्स का एक टीम मेंबर था वो लियान और चेन को मारने ही वाला था। तभी वहाँ पर हम देखते हैं फेंग और यान आ गए थे और उन्होंने वहाँ पर उसे ऐसा करने से रोक दिया था। और जो फेंग था वो यान से कहता है कि हमें अब तेज़ी से उस तरफ बढ़ना चाहिए। जिसके बाद हमें पता चलता है जो लीजियान है वो यहाँ पर यान का रूप लेकर आया हुआ है और उसने उसकी तरीके से अपना सेफ को शिफ्ट कर लिया है। जिसके बाद हमने देखा था उसी पोर्टल को जहां से अब सभी लोग उस चीज़ को लेने के लिए वहां जा सकते थे। तभी हम देखते हैं वहां पर जो उन हेवनली कल्टीवेटर्स में सबसे ज़्यादा पावरफुल कल्टीवेटर था, यानी कि उन सबका लीडर, वो वहां पर बोलता है कि तुम यहाँ पर वापस क्यों आए, क्या मैंने तो तुम्हें काम दिया था वो तुमने कर दिया। फैंग बोलता है हाँ मास्टर, हमने उस काम को आधा कंप्लीट कर लिया है, लेकिन जो लीजियान था वो बीच में आ गया और उसने हमारे सारे साथियों को मार डाला। जिसके बाद मैं और ये ही यहाँ पर ज़िंदा बचे हैं, इसीलिए हम दोनों मिलकर यहाँ भाग आए। और हम देखते हैं जब उन हेवनली कल्टीवेटर्स के लीडर को ये पता चलता है कि ये दोनों यहाँ पर भाग कर आए हैं तो वो इन पर गुस्सा होते हुए कहता है तो तुम लोग यहाँ पर क्यों आए हो, तुम खुद क्यों नहीं मर गए। जिसके बाद वो उनसे कहने लगता है क्या सही में लीजियान ने सभी को मार दिया, वो इतना ज़्यादा पावरफुल कैसे हो सकता है। और हम देखते हैं वो फैंग से कहने लगता है तो तुम दोनों वहाँ से कैसे बचकर आ गए। जिसके बाद हमने देखा था जो फैंग था वो वहाँ पर उसे एक्सप्लेन करने लगता है और उससे कहता है कि मास्टर आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिसके बाद फैंग आगे कहता है कि मास्टर आप चिंता मत करो, अभी भी मेरे पास एक बहुत तगड़ा प्लान है। जिसके बाद वो कहने लगता है आप इन दोनों को मत मारो, हम इन दोनों की हेल्प से लीजियान को फंसा सकते हैं, अगर आप ये चाहते हो तो इन दोनों को मत मारो। जिसके बाद हम देखते हैं वहाँ पर जो वो हेवनली कल्टीवेटर्स का लीडर होता है वो यहाँ पर फैंग की बात के बारे में सोचने लगता है और वो जब इन्हीं सब बातों को सोच लेता है उसके बाद वो वहाँ पर अपने साथी से कहता है कि हमें इनकी कोई भी ज़रूरत नहीं है, इन दोनों को मार डालो और अब तो हमें एम्परर मिंग की विरासत भी मिलने वाली है, तो हमें इनकी कोई ज़रूरत नहीं, इन्हें अंदर आने नहीं देना है, तुम इन्हें यहीं पर मार डालो। जिसके बाद हम देखते हैं जो हेवनली कल्टीवेटर्स का लीडर था वो वहाँ पर अपने टीम मेंबर से कहने लगता है कि तुम इन्हें जल्दी मारो और हमारे साथ पोर्टल में आ जाओ। जिसके बाद हम देखते हैं जो वो टीम मेंबर होता है उन्हीं तीनों में से एक, वो यहाँ पर कहता है ठीक है मैं इसे मारकर जल्दी ही आपके पास आ रहा हूँ। और हम देखते हैं वो जैसे ही उन दोनों पर हमला ही करने वाला था तभी वहाँ पर यान आकर उसे रोक देता है और वह कहता है तुम अभी रुक जाओ, मुझे इनसे कुछ काम है, इसके बाद तुम इन्हें मार सकते हो। जिसके बाद हम देखते हैं जो वो हेवनली कल्टीवेटर्स का दूसरा साथी था वो बोलने लगता है तुम इनसे जल्दी करो जो तुम्हें काम है, मुझे नहीं लगता तुम्हें इनसे कोई पर्सनल काम है, तुम यहाँ पर हमें धोखा देने की कोशिश तो नहीं कर रहे हो। इसके बाद हम देखते हैं जो यान होता है वो उससे कहने लगता है मुझे लग रहा है तुम यहाँ पर कुछ और ही करने आए हो, अगर तुम यहाँ से अभी नहीं गए तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। जिसके बाद हम देखते हैं जो यान होता है वो इस मामले को संभालते हुए कहने लगता है कि यंग मास्टर मैं तो यहाँ पर ये सोच रहा था आप इन दोनों को मारकर अपने हाथ क्यों खराब कर रहे हो, मैं आपके लिए इन लोगों को मार देता हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं जो वो बंदा होता है वो यहाँ पर कहने लगता है, नहीं मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं, तुम यहाँ से निकल जाओ। और हम देखते हैं वो कहता है मैं इन्हें खुद मार सकता हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं वो यहाँ पर अपने वेपन को निकाल लेता है और अपने स्पेयर से उन दोनों के ऊपर अटैक करने के लिए तैयार था। उससे पहले वो वहाँ पर एक स्किल का यूज़ करता है जिसका नाम स्प्रेयर ऑफ क्लोनिंग था। जिसके बाद हम देखते हैं इस स्किल को देखने के बाद वहाँ पर यान और जो दूसरा चैन था वो दोनों ही डर जाते हैं और यहाँ पर वो दोनों सोच रहे होते हैं कि अब तो वो मर ही जाएंगे। तभी हम देखते हैं चैन अपनी आँख को धीरे से खोलता है और वो कहता है कि मुझे तो बिल्कुल भी चोट नहीं लगी, क्या लियान तुम मर गए हो? जिसके बाद हम देखते हैं दूसरी तरफ से लियान बोलता है नहीं। तभी वो जब सामने देखते हैं तो वो देखते हैं जो यान था उसने उस हेवनली कल्टीवेटर की बॉडी के आर पार अपनी स्वॉर्ड को कर दिया था और ये देखकर वो हेवनली कल्टीवेटर भी काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और वो कहने लगता है तुमने ये क्या किया। जिसके बाद हम देखते हैं जो हेवनली कल्टीवेटर्स का लीडर होता है वो दूसरी तरफ से बोलने लगता है ये कि सब क्या चल रहा है, मुझे यहाँ पर कुछ समझ में नहीं आ रहा, यान तुम ऐसा क्यों कर रहे हो। तभी हम देख पाते हैं जो लिन होती है वो भी यहाँ पर यही सोचने लगती है कि ये सब क्या चल रहा है, यहाँ पर यान ऐसी हरकतें क्यों कर रहा है। तभी हम देख पाते हैं जो हेवनली कल्टीवेटर की बॉडी के आर पार स्वॉर्ड हो चुकी थी वो यहाँ पर कहने लगता है कि तुमने हमारे साथ ऐसा क्यों किया, तुम हमें धोखा क्यों दे रहे हो, बल्कि हमने तो तुम्हें फिफ्टी परसेंट दिया था। जिसके बाद हम देखते हैं वहाँ पर जो यान होता है वो उसकी बॉडी से अपनी स्वॉर्ड को बाहर निकाल लेता है और तुरंत उसकी बॉडी एक ब्लड स्पिरिट स्टोन में कन्वर्ट हो जाती है। जिसके बाद हम देखते हैं जो यान होता है वो अपनी स्वॉर्ड से वहाँ पर काफ़ी सारे स्लैशेस कर कर उन लोगों की रोप्स को काट देता है। जिसके बाद हम देखते हैं जो वहाँ पर लियान और चैन होते हैं वो यहाँ पर उससे कहने लगते हैं कि तुम हमारी हेल्प क्यों कर रहे हो और लीजियान कहाँ पर है, तुमने उसके साथ क्या किया। जिसके बाद हम देखते हैं वहाँ पर जो यान होता है वो उन्हें समझा नहीं पा रहा होता कि वही लीजियान है। जिसके बाद वो कहता है कि ये मैं हूँ, क्या तुमने नहीं पहचाना अभी भी। जिसके बाद हम देखते हैं जब वो उसको देखते हैं तब वो पहचान जाते हैं हाँ ये तो लीजियान है। जिसके बाद हम देखते हैं वो दोनों एक साथ बोलते हैं तुम लीजियान हो। जिसके बाद हम देखते हैं वहाँ पर वो दोनों काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं क्योंकि लीजियान वहाँ पर आ चुका था। जिसके बाद हम देखते हैं जो लीजियान होता है वहाँ पर वो उन दोनों से बोलता है तब तक भागते रहो जब तक मैं तुमसे रुकने को ना कहूँ। जिसके बाद हम देखते हैं वो लीजियान के पीछे पीछे भागने लगते हैं, वो भी अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ। तभी हम दूसरी तरफ से फैंग को देख पाते हैं। जो फैंग होता है वो कहने लगता है कि तुम दोनों ऐसे कैसे भाग सकते हो, तुम्हें मेरे लिए भी रुकना चाहिए। जिसके बाद हम उन हेवनली कल्टीवेटर्स के लीडर को देख पाते हैं जो चिल्लाता हुआ कहता है कि सभी लोग मिलकर इन लोगों का पीछा करो और इन लोगों को पकड़ो और हमें इन लोगों को मारना है। और वो कहता है इन लोगों को जल्दी से जल्दी पकड़ो। जिसके बाद हम देखते हैं दूसरी तरफ से जो लिन होती है वो सोचने लगती है कि यहाँ पर फैंग इनके साथ क्यों भागा और यहाँ पर जो यान है उसने इनकी हेल्प क्यों करी चैन और लियान की, वो तो उनका दुश्मन है ना, उसे तो उनकी हेल्प नहीं करनी चाहिए थी, ऐसा क्यों कर रहा है भला वो।
और यहाँ पर वो कुछ समझ नहीं पा रही होती, तभी हमारा सीन शिफ्ट होता है और हमें लीजियान के दोस्तों को और लीजियान को दिखाया जाता है जो उस पोर्टल के अंदर भाग रहे होते हैं। और हम देखते हैं जो लीजियान होता है वो वहाँ पर सभी से कहता है कि भागते रहो, जिसके बाद हम देखते हैं जो लीजियान होता है, जो उसका डीमन मास्क था वो सभी के सामने आने लगता है और धीरे धीरे उसकी प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ती जा रही थी। और हम देखते हैं जो लीजियान होता है वो कुछ ही देर बाद अपने घुटनों पे आ जाता है और नीचे गिर जाता है। और हम देखते हैं जो लीजियान ने सेफ़ शिफ्ट किया था, अब वो भी लीजियान की फॉर्म में वापस आ चुका था, जिसके बाद हम देखते हैं लीजियान की ऐसी हालत देखकर जो यहाँ पर चैन होता है वो लीजियान से पूछता है, लीजियान क्या तुम ठीक हो? मुझे लग रहा है तुम ठीक नहीं हो। जिसके बाद हम देखते हैं जो लीजियान होता है वो वहाँ पर अपने उस डीमन मास्क को उतारते हुए कहने लगता है कि मैं ठीक हूँ, तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, तुम लोग आगे बढ़ते रहो। जिसके बाद हम देखते हैं जो लीजियान होता है वो वापस से उनके साथ भागना स्टार्ट कर देता है और उनसे कहता है कि भागते रहो, अगर तुम रुक गए तो सही में मैं बता रहा हूँ वो लोग तुम्हें मार डालेंगे। और लीजियान उनसे कहता है आगे कि रुकना मत, जिसके बाद हम देखते हैं जो लीजियान होता है वो अपने मन में सोच रहा होता है कि जितना मैं ब्लड गॉड माउंटेन के अंदर आता जा रहा हूँ उतना ही इस डीमन मास्क की पावर और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। और लीजियान कहने लगता है अब तो मुझे ऐसा लगता है कि जो डीमन मास्क है उसको पहनने का एक लिमिटेड टाइम है, यहाँ पर अगर मैं उसे ज़्यादा टाइम तक पहनता हूँ तो वो मुझे काबू भी कर सकता है। जिसके बाद हमारा सीन शिफ्ट होता है और हमें कुछ बंदों को उसी पोर्टल के बाहर पर खड़ा हुआ दिखाया जाता है और हमें पता चलता है वो और कोई नहीं फेंग क्विंग और फेंग यू हैं। तभी जो फेंग यू होता है वो फेंग क्विंग से कहता है ब्रदर सब लोग अंदर जा चुके हैं, अब हमें भी जल्दी अंदर जाना चाहिए। जिसके बाद हम देखते हैं जो फेंग क्विंग होता है वो बोलता है ठीक है चलो जल्दी, हमें जल्दी करना चाहिए क्योंकि काफ़ी सारे लोग अंदर जा चुके हैं। और हम देखते हैं यहाँ पर जो फेंग क्विंग था वो कहने लगता है जितने भी लोग अंदर हैं उनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो मुझे हरा सके। और यहाँ पर हमें पता चलता है जो फेंग क्विंग है यहाँ पर जितने भी कल्टीवेटर आए हुए हैं उन सभी में सबसे ज़्यादा पावरफुल है। जिसके बाद हम देखते हैं जो फेंग क्विंग होता है वो अंदर जाने लगता है और बोलता है कि अंदर जितने भी कल्टीवेटर हैं मैं उन सभी को मार डालूंगा एक ही बार में। जिसके बाद हम देखते हैं वो अंदर चला जाता है और वहाँ पर तभी हम देखते हैं जो मास्टर मो और वहाँ पर जो ओल्ड लेडी होते हैं वो दोनों ही वहाँ पर आ जाते हैं उस पोर्टल के सामने। जिसके बाद हम देखते हैं जो मास्टर मो होते हैं वो कहने लगते हैं कि मुझे अभी तक वो किंगडम के अवशेष नहीं दिखे, क्या आपको वो दिख गए? मुझे अभी तक नहीं पता चला वो हमें कहाँ पर मिलेंगे। जिसके बाद हम देखते हैं जो ओल्ड लेडी होती है वो मास्टर मो से कहने लगती है कि तुमने फील नहीं किया था जब हम यहाँ पर आए थे तो यहाँ का ऑरा कितना ज़्यादा पावरफुल हो गया था, इसका मतलब यहाँ पर कुछ ना कुछ तो बात है। जिसके बाद हम देखते हैं जो मास्टर मो होते हैं वो कहने लगते हैं मुझे पता है, लेकिन मैं तुम्हें एक बात बताना चाहता हूँ कि हमने अपने लेवल को भले ही कितना ही सप्रेस कर लिया लेकिन हम इस पोर्टल के अंदर नहीं जा सकते।
क्योंकि हमें ब्लड गॉड माउंटेन रिजेक्ट कर रहा है। जिसके बाद हम देखते हैं जो लेडी होती है वो कहने लगती है हम अंदर नहीं जा सकते तो क्या हुआ, अगर इसके अंदर से कोई बाहर आएगा वू राजवंश के अवशेष और एम्परर मिंग की विरासत के साथ तो हम उसे मार देंगे और उसकी उन दोनों चीज़ों को हम खुद ले लेंगे। जिसके बाद वो दोनों ही हंसने लगते हैं और इसके बाद हमारा सीन शिफ्ट होता है और हमें लीजियान, लियान और चैन का सीन दिखाया जाता है, जहां पर वो तीनों के तीन एक साथ एक ही जगह पर आ जाते हैं और तभी हम उनके सामने देख पाते हैं एक बहुत बड़े जाइंट ब्लड गॉड को। और हम देखते हैं उसकी बॉडी के अंदर से काफ़ी ज़्यादा इविल इंटेंट बाहर आ रहा था और वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल दिख रहा था। जिसके बाद हम देखते हैं उसके नीचे एक फॉर्मेशन बनी हुई थी और वहाँ पर काफ़ी सारे ब्लड गार्ड्स उसकी प्रोटेक्शन के लिए खड़े हुए थे और वहाँ पर उनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा थी, यानी कि हज़ारों में थी। जिसके बाद हम देखते हैं जो लीजियान होता है जब वो इन सब चीज़ों को देखता है तो वो काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाता है और वो कहने लगता है कि ये सब क्या चल रहा है। जिसके बाद लीजियान कहता है यहाँ पर इतने सारे ब्लड सोल्जर्स क्यों हैं। जिसके बाद जब इनके लीजियान वेपन्स को देखता है तो वो कहता है कि ये तो डिमोनिक वेपन्स हैं और ये खाली डीमंस के पास होते हैं। जिसके बाद लीजियान कहने लगता है कि इन वेपन्स पर जो सील लगी हुई है वो डेमोनिक सील है और ये इतने ज़्यादा पावरफुल है कि हम यहाँ पर इन्हें इतनी आसानी से नहीं हरा पाएंगे। जिसके बाद लीजियान कहने लगता है कि डीन तो एक हाई रेलम का कल्टीवेटर है, उसे तो ये सब हासिल करने में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए थी, फिर उसने इसके लिए कॉम्पिटिशन क्यों अनाउंस किया। जिसके बाद लीजियान इन्हीं बातों के बारे में सोच रहा होता है, तभी हम देखते हैं दूसरी तरफ से जो फैंग होता है वो आ जाता है और फैंग आते ही कहता है कि मैं आ गया, तुम लोगों ने मेरा वेट क्यों नहीं किया। जिसके बाद हम देखते हैं फैंग उनसे आगे कहता है कि अभी भी वो लोग हमारे पीछे पड़े हुए हैं और वो पीछे से ही आ रहे हैं, तो तुम लोगों ने क्या सोचा, कोई प्लान है तुम लोगों के पास। जिसके बाद हम देखते हैं जो लीजियान होता है वो कहता है हाँ मेरे पास एक प्लान है ना, तुम सीधा भागते रहो। जिसके बाद हम देखते हैं जो लीजियान होता है वो यहाँ पर भागने लगता है और यहाँ पर जब ये लोग भागते हैं तो यहाँ पर हलचल होने लगती है, जिस वजह से इन ब्लड सोल्जर्स को यहाँ पर किसी के होने का एहसास हो जाता है, जिस वजह से इनमें से कुछ ब्लड सोल्जर्स एक्टिव हो जाते हैं और वो लीजियान और उसके दोस्तों की तरफ बढ़ने लगते हैं। और हम देखते हैं जो ये ब्लड सोल्जर्स होते हैं इनके जो वेपन होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते हैं, इसीलिए जो लीजियान होता है वो अपने दोस्तों से कहता है थोड़ा बहुत सावधान रहना। जिसके बाद लीजियान अपने सभी दोस्तों से कहता है कि इन सभी के ऊपर अटैक कर दो और एक साथ मिलकर लड़ो इनसे। जिसके बाद हम देखते हैं जो लीजियान होता है वो यहाँ पर इन सभी के साथ लड़ने लगता है और हम देखते हैं जो लीजियान होता है वो इनकी पावर को देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक था, क्योंकि उसे नहीं लगा था कि कोई ब्लड सोल्जर इतना ज़्यादा पावरफुल हो सकता है। और हम देखते हैं जो लीजियान होता है उसके ऊपर एक ब्लड सोल्जर काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ने लगता है, जिसके बाद ये एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। सो गाइस यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना और इसकी नेक्स्ट वीडियो अभी थोड़ी देर में आने वाली है। Okay bye guys.